विल्कम टू मैंथ लाइस चनल इस कुरसिं को सवाल पर रहने क्या नॉन फाइंड करना है इस प्रपोर्शन में तो क्या करेंगे यहां पर सबसे पहले तो राइट कर लाते हैं क्या है 12 एरेशो पी देन यह प्रपोर्शन और यह 3 एरेशो 6 अच्छा है हमारे पास यह होगा प्रॉड़क्ट ऑफ मीन और एक्स्ट्रीम होगा तो मीन होती है इन दोनों की प्रॉड़क्ट और एक्स्ट्रीम होती है इन दोनों की तो यहां पर हम पहले प्रॉड़क्ट ऑफ मीन भी राइट कर सकते हैं और पहले प्रॉड़क्ट ऑफ ए कि आजाता है जिसकी प्रॉडक्ट में वेरियबल हो तो मीन की प्रॉडक्ट में वेरियबल है कि एक्स्ट्रीम की प्रॉडक्ट में वेरियबल नहीं है यह दोनों नंबर्स हैं इसकी प्रॉडक्ट में मीन की प्रॉडक्ट में वेरियबल है वेरियबल है तो वेरियबल की वै मीन्स पहले राइट करेंगे because उनकी प्राड़क्ट में वैरियबल है और यहां पर हम राइट करते हैं प्राड़क्ट और एक्स्ट्रीम्स मीन्स की प्राड़क्ट में हमारे पास पी और थरी आ गया और एक्स्ट्रीम्स की प्राड़क्ट में 12 और 6 है एक्स्ट्रीम्स बाइर वालों को कहते हैं मीन अंदर वालों को इस तरह से याद रख लो और पी हमारे पास यहीं पर रहेगा उसकी वैल्यू फाइंड करने हैं यही अनना होना है और यह भी यहीं पर रहेगा इदर 3 मुल्टिप्ला हो रहे हैं अब आप दो काम कर सकते हैं यहां तो इनको मुल्टिप्लाइ कर दो 12 एंटू 6 मेरे पास होता है 72 को दन 3 से डिवाइट करो तो आगे पास असरा जागा I think 24 और अगर आपने डिरेक्ट नहीं करना कट करना अच्छा लगता है तो वह कर लो हम कट कर लेते हैं यहां पर 3 1 टाइम 3 ठीकि 3 टाइम 12 होता है 4 टाइम 4 इंटू 6 24 तो अगर आप मुल्टिप्लाइ भी करो कैल्कुल इंदे नों को कर दो तो सेम टेबल से करते हैं 3 से कट किया इदे 3 से इदे 3 टाइम 3 टीकिते टाइम 12 फोता है फोर सिक्स राएगा मुल्टिप्लाइ करके आंसर अगया तो इस ता से स्वाल हो गया तो इस चैनल की प्रेलिस को विजट कर लो रिशो और पर पो सारे कोरस्ट विडियो जाएंगे विडियो चे लगे तो विडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो टेक गए